नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। Jharkhand में मैट्रिक व इंटर के रिजल्ट घोषित, शिक्षा मंत्री ने जारी किया परिणाम। Jharkhand के परीक्षार्थियों के इंतजार की घड़ियां मंगलवार को खत्म हुई। Jharkhand academic council JAC board ने दसवीं बारहवीं परीक्षा परिणाम जारी कर दिया है। बारहवीं साइंस विषय का परिणाम भी जारी किया गया। बता दें, कला और कॉमर्स विषयक परिणाम चंद रोज बाद जारी होने की उम्मीद है। शिक्षा मंत्री ने ऑनलाइन रिजल्ट जारी किया है। इसमें मैट्रिक और इंटर साइंस का रिजल्ट शामिल है। बता दें, मैट्रिक में चार लाख छात्रों ने परीक्षा दी थी, जिसमें मैट्रिक में पंचानवे पॉइंट पाँच प्रतिशत परिणाम रहा है। वहीं Jharkhand बोर्ड की ओर से बताया गया कि दसवीं में साठ प्रतिशत छात्र फर्स्ट डिवीजन से पास हुए हैं। वहीं तैंतीस प्रतिशत छात्र सेकेंड डिवीजन से पास हुए, जबकि थर्ड डिवीजन से छः प्रतिशत छात्र पास हुए हैं। इंटर साइंस विषय में कुल छियासठ हज़ार तीन सौ चार छात्र शामिल हुए, जिसमें साइंस में बानवे प्रतिशत रिजल्ट हुआ है। Jharkhand के करीब करीब सभी जिले में मानसून सक्रिय हो गया है, बारिश जारी है। अगले कुछ दिनों तक ऐसी ही स्थिति रहने की उम्मीद है। 22 जून को आर्द्रा नक्षत्र प्रवेश कर रहा है, इसके साथ ही बेहतर बारिश की उम्मीद की जा रही है। मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक 24 जून को राजधानी और आसपास के इलाकों में कहीं-कहीं भारी बारिश की संभावना है। मौसम विभाग ने बारिश के दौरान गर्जन और वज्रपात का भी अनुमान लगाया है। लोगों से पेड़ के नीचे खड़ा नहीं होने का आग्रह किया गया है। Jharkhand के हर जिले व प्रखंडों में 90 दिनों के अंदर अग्निवीरों की बहाली। अग्निवीरों की भर्ती Jharkhand के हर जिला व ब्लॉक स्तर पर होगी। यह बहाली 90 दिन के अंदर की जाएगी। इसके लिए आर्मी सारी प्रक्रिया पूरी करने के बाद राज्य सरकार को प्रस्ताव भेज देगी। राज्य सरकार की अनुमति मिलने के बाद बहाली की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। यह जानकारी सेवानिवृत्त ब्रिगेडियर बीजी पाठक ने दी है। Agneepath योजना को लेकर जारी संशय को दूर करने के लिए सोमवार को आर्मी रिक्रूटमेंट ऑफिस में प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया। बता दें, श्री पाठक ने बताया कि अग्निवीरों को यूपी सरकार ने पुलिस व संबद्ध बलों में भर्ती के लिए प्राथमिकता, वहीं हरियाणा सरकार ने नौकरी में वरीयता, असम सरकार ने राज्य पुलिस भर्ती में वरीयता तथा कर्नाटक सरकार ने पुलिस भर्ती में वरीयता प्रदान करने की अनुमति दे दी है। वन अधिकारियों की होगी सीआईडी जांच। पलामू के पांकी थाने में इसी वर्ष गत 20 जनवरी को वन अधिकारियों पर दर्ज प्राथमिकी का अनुसंधान अब अपराध अनुसंधान विभाग करेगी। सीआईडी जांच कराने संबंधित प्रस्ताव पर मंगलवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने स्वीकृति दे दी है। पूरा मामला वन विभाग के अधिकारियों की मिली भगत से लकड़ी तस्करी व जंगल में अवैध रूप से वन की कटाई से संबंधित है।
बता दें, इस मामले में पांकी थाने में 20 जनवरी को मेदिनीनगर पलामू के सहायक वन संरक्षक राम सूरत प्रसाद ने प्राथमिकी दर्ज कराई थी। शिक्षा मंत्री की अफसोस, अगले वर्ष दूंगा इंटर परीक्षा। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने मंगलवार को Jharkhand बोर्ड का ऑनलाइन परिणाम जारी किया। इस बात की उन्हें बेहद खुशी थी कि Jharkhand में समय पर मैट्रिक और इंटर साइंस की परीक्षा के परिणाम जारी हो गए। बता दें, परिणाम जारी करते हुए उनकी पीड़ा भी सबके सामने छलक आई। मीडिया से कहने लगे कि मुझे अफसोस है कि इस बार इंटर की परीक्षा में नहीं शामिल हो सका। खराब स्वास्थ्य ने मुझे इसकी इजाज़त नहीं दी, लेकिन अब अगले वर्ष आयोजित होने वाली इंटर की परीक्षा में जरूर भाग लूँगा। परीक्षा देकर इंटर पास करूँगा। राज्यपाल ने योगाभ्यास की दी बधाई व शुभकामनाएँ। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने राजभवन में पतंजलि योगपीठ रांची के सहयोग से आयोजित सामूहिक योगाभ्यास कार्यक्रम में भाग लिया एवं सभी को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की बधाई व शुभकामनाएँ दी। उन्होंने इस अवसर पर कहा कि पूरे विश्व ने हमारे योग पद्धति को अपनाया है। हमारे लिए बहुत गर्व की बात है कि जब हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने वैश्विक मंच पर अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के संदर्भ में प्रस्ताव रखा तो 150 से अधिक देशों ने इसका समर्थन किया। योग से विभिन्न रोगों का निदान हो सकता है। हेमंत सरकार ने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे पर कराई एफआईआर। रांची पुलिस और प्रशासन की जांच रिपोर्ट में इस बात का खुलासा हुआ है कि एयरपोर्ट पर पाकिस्तान जिंदाबाद की नारेबाजी हुई थी। जांच करने वाली टीम ने उपायुक्त को रिपोर्ट सौंप दी है। बता दें, इंटरनेट मीडिया में वायरल वीडियो की जांच में यह स्पष्ट हो गया है कि बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से जब हैदराबाद के सांसद ओवैसी बाहर निकले तो स्वागत में खड़े समर्थकों में से किसी ने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। हालाँकि मीडिया में नारे लगाने वाले व्यक्ति का चेहरा नहीं दिखा रहा। जांच के उपरांत जिला प्रशासन की टीम ने एयरपोर्ट थाना में अज्ञात के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई है। Jharkhand के किसानों को नहीं मिल रहा लाभ। किसानों को आधुनिक कृषि से जोड़ने और उत्पादकता बढ़ाने के दोहरे उद्देश्य से Jharkhand सरकार द्वारा शुरू की गई कृषि यंत्र वितरण योजना टेंडर के फेर में उलझ कर रह गई है और अब तक किसान योजना के लाभ से वंचित हैं। कृषि विभाग के भूमि संरक्षण निदेशालय द्वारा सोमवार को इस संदर्भ में वित्तीय बोली को लेकर बुलाई गई बैठक में खासा विरोध हुआ और इसे एक सप्ताह टाल दिया गया। बता दें, अब पूरे मामले की समीक्षा के बाद इस पर कोई सहमति बनाने की कोशिश होगी।
मिनिमम बैलेंस नहीं होने से बच्चे के खाते से काटे जा रहे पैसे। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के बच्चों के खाते में कम राशि होने के नाम पर उनके हक के पैसे काटे जा रहे हैं। जिन बच्चों को पिछले दस माह की कुकिंग कास्ट की राशि दी गई, उनके खाते से भी मिनिमम बैलेंस के नाम पर राशि काट ली गई है। ऐसा सिर्फ राजधानी रांची में ही नहीं बल्कि राज्य के अधिकांश जिलों के बच्चों के साथ हुआ है। बता दें, जिन बच्चों को कुकिंग कॉस्ट की राशि पहले मिली और वे निकाल चुके, वहीं अगली पोशाक छात्रवृत्ति की राशि मिलने पर कटौती की संभावना नजर आ रही है। अग्निवीरों की भर्ती प्रक्रिया तेज करने के बीच पीएम मोदी से मिले तीनों सेना प्रमुख। Agneepath योजना के खिलाफ देश भर में जारी विरोध प्रदर्शन के बीच तीनों सेनाओं के प्रमुख ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात कर अग्निवीरों की नियुक्ति प्रक्रिया में तेजी लाने के लिए उठाए गए कदम पर चर्चा की। प्रधानमंत्री की तीनों सेनाओं के प्रमुखों के साथ बैठक की चर्चाओं को लेकर आधिकारिक रूप से कोई जानकारी साझा नहीं की गई। हालाँकि माना जा रहा है कि इसमें तीनों सेनाओं ने अग्निवीरों की नियुक्ति के लिए अधिसूचना जारी करने से लेकर पहले बैच की ट्रेनिंग से जुड़े तमाम पहलुओं की अपनी रूपरेखा से पीएम को अवगत कराया। हेमंत सरकार का ऐलान, चौदह नगर निकायों में जल्द होंगे चुनाव। Jharkhand में एक दर्जन से अधिक नगर निकायों में चुनाव कराने को मार्ग प्रशस्त हो गया है। राज्य कैबिनेट ने इसे संबंधित संशोधित नियमावली को स्वीकृति प्रदान कर दी है। इसके पूर्व विधानसभा से कानून में संशोधन कराया जा चुका है, लेकिन नियमावली नहीं होने के कारण इस आधार पर चुनाव कराना संभव नहीं हो रहा था। नए नियमों के अनुसार अब निकायों में मेयर पद के लिए चुनाव दलगत आधार पर नहीं होंगे, वहीं डिप्टी मेयर का चुनाव जीते हुए पार्षदों के मत से होगा। दूसरी ओर राज्य कैबिनेट में गृह विभाग से संबंधित रिक्त पदों को लेकर तैयार संशोधित नियमावली को स्वीकृति प्रदान कर दी गई, जिसके आधार पर अब कम से कम चौदह हजार नियुक्तियों का मार्ग प्रशस्त हो गया है। dropati murmu बोली, राष्ट्रपति उम्मीदवार बनकर खुश हूं। राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की ओर से राष्ट्रपति पद का प्रत्याशी घोषित किए जाने के बाद Jharkhand की पूर्व राज्यपाल dropati murmu ने सबके समर्थन की उम्मीद जताई है। बता दें, रायरंगपुर स्थित अपने आवास पर लोगों से बातचीत में उन्होंने अपनी खुशी व्यक्त करते हुए कहा कि सबका सहयोग मिलेगा, इसकी पूरी उम्मीद है। राष्ट्रपति पद के लिए नाम की घोषणा के संबंध में कहा कि आश्चर्य के साथ खुशी भी हुई है। उन्होंने कहा कि उड़ीसा का होने के नाते वह बीजू जनता दल से भी समर्थन का आग्रह करेगी।
जिला पार्षद चुनाव से शुरू हुआ dropati murmu का सफर। भारतीय जनता पार्टी ने dropati murmu को राष्ट्रपति चुनाव के लिए एनडीए का प्रत्याशी घोषित कर दिया है। बता दें, भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा ने इसका बाकायदा ऐलान भी कर दिया है। ऐसे में अब हर कोई जानना चाहता है कि dropati murmu कौन है। बता दें, इनका राजनीतिक सफर कैसा रहा, वह कहाँ की रहने वाली है, कितनी शिक्षित हैं। अगर वह राष्ट्रपति चुनाव जीत जाती हैं तो यह पहला मौका होगा जब कोई आदिवासी महिला भारत की राष्ट्रपति बनेंगी। यही नहीं, जिला परिषद चुनाव से राष्ट्रपति पद तक का सफर करने वाली राजनेता साबित होंगी। इंटरमीडिएट विज्ञान में चौरासी प्रतिशत को प्रथम श्रेणी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की इंटरमीडिएट विज्ञान में जहां इस बार रिकॉर्ड रिजल्ट रहा, वहीं इस परीक्षा में चौरासी पॉइंट दो नौ प्रतिशत परीक्षार्थी प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण हुए। बता दें, पिछली परीक्षा में लगभग इतने परीक्षार्थी सभी श्रेणियों में उत्तीर्ण हुए थे। इस परीक्षा का परिणाम कितना बेहतर रहा, इसका अंदाजा इससे लगा सकते हैं कि इसमें महज तेरह परीक्षार्थियों को ही तृतीय श्रेणी में संतोष करना पड़ा। यह कुल परीक्षार्थियों का एक प्रतिशत भी नहीं है। बता दें, तीन परीक्षार्थियों को कोई श्रेणी प्राप्त भी नहीं हुई है तथा उसे सिर्फ उत्तीर्ण घोषित किया गया है। मैट्रिक में तीन लाख तिहत्तर हजार छात्र पास। मैट्रिक और इंटरमीडिएट साइंस परीक्षा 2022 का रिजल्ट जारी हो गया। बता दें, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने इसे जारी किया। मैट्रिक की परीक्षा में इस साल तीन लाख इक्यानवे हजार एक सौ परीक्षार्थी शामिल हुए थे, जिसमें से तीन लाख तिहत्तर हजार आठ सौ बानवे विद्यार्थी सफल हुए। इसमें प्रथम श्रेणी से पास करने वाले छात्रों की संख्या दो लाख पच्चीस हजार आठ सौ चौवन है, जबकि एक लाख चौबीस हजार पाँच सौ चौदह छात्र द्वितीय, वहीं तेईस हजार पाँच सौ चौबीस छात्र तृतीय श्रेणी से पास हुए। सीयूजे में पीजी की कुल सीट से अब तक 200 गुना से ज़्यादा आवेदन। कॉमन यूनिवर्सिटी इंट्रेंस टेस्ट के तहत केंद्रीय विश्वविद्यालय Jharkhand अंतर्गत स्नातकोत्तर में नामांकन के लिए 943 सीटों के लिए दो लाख तीन हज़ार चार सौ बत्तीस आवेदन आए हैं। आवेदन का यह आंकड़ा कुल सीटों का 200 गुना से अधिक है। वैसे तो पीजी के कई कोर्स हैं, लेकिन computer science and engineering student के बीच काफ़ी पसंद किया जा रहा है। बता दें, सीयूजे के पीजी के इस विषय में एडमिशन के लिए अब तक अड़तीस हज़ार पाँच सौ पचासी आवेदन भी आ चुके हैं। आद्रा नक्षत्र 22 जून से होगी अच्छी बारिश। आद्रा नक्षत्र 22 जून से शुरू हो रहा है। इस दिन शाम सात बजकर पैंतीस मिनट से यह नक्षत्र लग रहा है, जिसका समापन 6 जुलाई को होगा। बता दें, इस दिन रात्रि नौ बजकर दस मिनट से इस नक्षत्र का समापन होगा। पंडित कौशल कुमार मिश्रा ने कहा है कि इस नक्षत्र में बारिश का अच्छा योग बन रहा है।
आद्रा में भगवान को खीर, पूड़ी और आम अर्पित किया जाता है। भगवान से अच्छी बारिश की कामना की जाती है ताकि खेत खलिहान अन्न से भरा पूरा रहे। इस बार धनतेरस तक बारिश का संयोग बन रहा है। साहेबगंज में योग का शानदार कार्यक्रम। विश्व योग दिवस के मौके पर जिला प्रशासन एवं जिला गंगा समिति द्वारा जिला स्तरीय बृहत योग कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम ओझा टोली घाट में आयोजित किया गया, जहां पतंजलि योगपीठ के प्रशिक्षकों द्वारा योगाभ्यास कराया गया। बता दें, योगाभ्यास के दौरान अनुलोम विलोम, अर्ध चक्रासन, भुजांगासन, पवन मुक्तासन, पद्मासन, भद्रासन आदि योग के आसन कराए गए। सांसद की गोद में भी नहीं हुआ गांव का विकास। सांसद आदर्श ग्राम योजना के तहत चयनित धनबाद के बलियापुर प्रखंड के करमटांड़ पंचायत का हुचुंगटांड़ किसी भी मायने में आदर्श नहीं बन पाया है। बता दें, चार वर्ष बाद भी इस गांव को जाने के लिए मुख्य सड़क नहीं बन पाई। हिचकोले खाकर गांव तक जाना पड़ता है। साथ ही यहां पर पानी की व्यवस्था नहीं हो पाई है। बता दें, पीने के लिए भी पानी एक से डेढ़ किलोमीटर दूर से लाना पड़ता है। पलामू के हुसैनाबाद से तीसरी बार राजकुमारी देवी बनी प्रमुख। पलामू के हुसैनाबाद प्रखंड कार्यालय सभागार में प्रमुख व उप प्रमुख का चुनाव सोमवार को संपन्न कराया गया। हुसैनाबाद के कोसी से पंचायत समिति सदस्य व न्यू वर्तमान प्रमुख राजकुमारी देवी प्रमुख चुनी गई है। प्रमुख के लिए तीन प्रत्याशियों ने नामांकन पत्र दाखिल किया, जिसमें राजकुमारी देवी, रीता देवी, फुलवंती देवी के नाम शामिल थे। बता दें, कुल सत्ताईस मतों में राजकुमारी देवी को पंद्रह मत मिले, जबकि पंचायत के पंचायत समिति सदस्य रीता देवी को बारह मत तो वहीं फुलवंती देवी को कोई मत नहीं मिला। हजारीबाग की प्रिया इंटर साइंस में स्टेट टॉपर। झारखंड के हजारीबाग जिले की बेटी प्रिया कुमारी इंटर साइंस की परीक्षा में पूरे राज्य में अव्वल रही है। आनंदपुरी निवासी state topper Priya Kumari inter science college की छात्रा है। उन्होंने 500 में चार सौ नवासी अंक हासिल किया है। बता दें, प्रिया कुमारी ने बताया कि पिता भुवनेश्वर नारायण के शब्दों ने उसे टॉपर बना दिया है। पिताजी पढ़ाई करने के लिए हमेशा प्रेरित करते रहे। पिता कहते थे कि अभी जितना संघर्ष करोगी, आगे जीवन की राह उतनी ही आसान होगी। तीन पीएलएफआई सदस्य गिरफ्तार। तोरपा पुलिस ने प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन पीएलएफआई के मारे गए दो लाख के हार्डकोर उग्रवादी एरिया कमांडर मंगरा लुगुन के दस्ता के तीन सदस्यों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। पकड़े गए सदस्य तोरपा थाना क्षेत्र के ही दियांगकेल सरना टोली के बाईस वर्षीय ललित तोपनो पिता हेमंत तोपनो, सरना टोली के अल्बर्ट तोपनो बयालीस वर्षीय पिता मसीह दास तोपनो तथा दियांकेल बदरू टोली के 40 वर्षीय नीरज पिता अलियदुन लुगुन हैं। Jharkhand के जिलों में जल संकट। Jharkhand के शहरों में पानी की उपलब्धता की बात की जाए तो इसकी शुरुआत करने के लिए राजधानी रांची से बेहतर कोई शहर ही नहीं हो सकता। बता दें कहीं यहाँ का मौसम और व्यवस्था इतनी शानदार हुआ करती थी कि राजधानी रांची को गर्मियों की राजधानी का तमगा मिला हुआ था। बता दें देश के विभिन्न हिस्सों से लोग गर्मियों में रांची आते थे और यहाँ अच्छा वक्त बिताते थे, लेकिन अब हालात वैसी नहीं है। यहाँ कई ऐसे इलाके राजधानी के बीचों बीच हैं जहाँ से लोग गर्मियों में खुद का घर खाली कर दूसरे इलाकों में जाने के लिए विवश हो रहे हैं। लोहरदगा के सभी थाना प्रभारियों का हुआ तबादला। लोहरदगा एसपी ने जिले के सभी थाना प्रभारियों का तबादला कर दिया है। पुलिस उप महानिरीक्षक से प्राप्त अनुमति के बाद पुलिस निरीक्षक, पुलिस अवर निरीक्षक को स्थानांतरित करते हुए नए स्थानों पर पदस्थापित किया गया है। बता दें पुलिस निरीक्षक सरयू आनंद को लोहरदगा अंचल के पुलिस निरीक्षक से किसको अंचल पुलिस निरीक्षक बनाया गया, जबकि पुलिस निरीक्षक चंद्रमोहन हांसदा को किसको अंचल पुलिस निरीक्षक से लोहरदगा अंचल पुलिस निरीक्षक बनाया गया है। हेमंत सरकार ने आईएएस मैडम से पंद्रह दिनों में मांगा जवाब। भ्रष्टाचार के संगीन आरोपों में जेल भेजी गई Jharkhand की पूर्व खान सचिव आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल की मुश्किलें और बढ़ गई है। अब हेमंत सोरेन सरकार ने भी पूजा पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। बता दें पलामू में कठौतिया कोल माइंस आवंटन घोटाले में कार्मिक विभाग ने जेल में बंद आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल से पंद्रह दिनों के अंदर जवाब तलब किया है। इसके साथ ही पूजा सिंघल के खिलाफ इस मामले में विभागीय कार्रवाई शुरू हो गई है। पहले से ही अनुमान लगाया जा रहा था कि सरकार इस प्रकरण में पूजा सिंघल के खिलाफ कार्रवाई शुरू करेगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें Jharkhandi News फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूले।